रास्ते आपके सामने आपको दीख रहा है आपको पत्ते आपको क्या करना है तब भी आप ज्यादा सूस कैसे कन्फीूजन में बैट जाते हो कंफूजन में फाच जाते हो जहाँ पर आपको खुदी रास्ता नहीं बता होता अलेक्ट कि अजीर है ना बहुत ये सारी आप बाद आपको अजीर लेगे हुए कि अजीर में युट्यूर नीशानत क्या है लुट्यूर नीशान्त रातोर और वीडियो ग्रियाटर यूट्यूबर शो गोल्यूट्यूबर बट I don't like that name but so you can call me a video creator जो वीडियो बनाता है हर एक social media platform पर so Nishant here and today we are talking about I don't know so I have that I have one question जो मुझे एक बहुत दिनों से मेरे मन के अंदर था और मैंने सोचा कि कभी इसे address करूंगा in podcast so कभी वक्त नहीं मिला और कभी मैं कर नहीं पाया so मैंने आज सोचा कि आज हम इसे address करते हैं so आप सभी के मन में आप सभी के जिन्दगी में आपका सबसे बड़ा dream होगा कि आयर मुझे यह करना है या फिर कोई से skill होगी जो आपको सीखनी है like किसे से inspire होके आपको वो skill सीखनी like किसे से inspire होके आपको लगा होके आयर इस काम में बड़ा मसा आता है मुझे यह करके देखना है यह हुआ होगा आपके साथ वैसा मेरे साथ भी होगा था when I saw Sam Colder like any or many travel content creator जिने घुमने के लिए पैसे मिलते थे और वो घुम के वीडियो बनाते थे और उसे के उनको पैसे मिलते थे so I find I found that very like crazy like ऐसा क्या होगा कि लोग उन्हे घुमने के लिए पैसे दे और आप वीडियो बना आपको जैसे बनानी है वैसी और आप को हम travel कराएंगे sponsor करेंगे आपका trip और घुमाएंगे थोड़े दिनों बाद research किया और वो सारा समझने के बाद मुझे पता चला कि यार इनके पास एक skill है video creation content creation इनको पता है कि लोगों का दिल कैसे जिजात आता है और उनको पैसे मिलते है लैक travel company क्यों sponsor करती आपको किसी एक creator को जिसके पास 20,000 subscriber है या फिर 20,000 follower है इंस्टाग्राम पे तो travel क्यों उसे sponsor करेगा वो travel company होगी तो वो उसे क्यों sponsor करेगी क्योंकि अगर वो बंदा अगर किसी एक travel company के साथ घूमने जाता है तो वीडियो बनाएगा और वीडियो में उस company का नाम डालेगा अब वो वीडियो जितने भी लोग देखेंगे हाला कि उसके 20,000 उसके followers है तो उसमें सैट लिस 10,000 उसके वो वीडियो तो वो उस वीडियो से influence होके उस travel company के पस जाएंगे और फिर उन्हें जब भी उस देशी नेशन पर जाना हो कही और घुमने जाना हो तो वो उस travel company को ही पकड़ेंगे तो इस तरीक से ये पूरा लेक ये travel का जो culture है नो उस तरीक से काम कता है travel country जो है उनको क्यों इतने sponsors मिलते है just because they have numbers of followers they have viewers they have subscribers and followers that's why any travel company sponsor them to travel with them and just make a video with them so उन्हें वो एक बंदे को sponsor करेंगे और उनको नए दस मिल जाएंगे उस तरीक से ये सारा work culture चलता है so ये समझने के बाद in 2018 में समझिया था तो ये चीज़ समझने के बाद मैंने सोचा कि हायर ये बड़ी आ है कोई travel करने के लिए आपको पैसे दे रहा है और आप सिप अपना content मना रहा हो कितना बड़ी आगा कौन नहीं कौन नहीं करना जाएगा हर कोई करना जाएगा कि यार मुझे सिंस 2018 अभी तक मैंने सिर्फ एक ही travel trip करिया वो भी क्यों नहीं कर पाया वो मैं आपको बता था हूं क्योंकि that were in time मेरे पास कुछ नहीं था like I have that red me not for phone still I have it because I don't want to spend money on this gadget because इस पर मेरा सिर्फ posting का काम होता है like distribution content distribution के लिए काम करता है और एक phone call आजाये like काम हो चल जाता है ऐसा नहीं है कि मुझे इतनी requirement नहीं कि इसके बगर मेरा काम हो गाए नहीं Instagram story नहीं रख पाऊंगा और post नहीं कर पाऊंगा ऐसा कुछ नहीं है इतनी quality है ठीक ठाक quality है कि मैं at least post कर सकता हो इस camera से picture खिच कर पर वीडियो में नहीं बना सकता 2018 से यह चल रहा था एंड मैंने यह नहीं सुचा कि यार जब मैं नया camera लोंगा तब मैं पोस्ट करूंगा वीडियो बनाऊंगा और Instagram पर रखोंगा या फिर YouTube पर रखोंगा यह मैंने सुचा मैं फोन से वीडियो बनाता था फिर मेरा एक दोस्ट मिला जब मैंने रियलाइस किया कि यार फोन से वीडियो बनाने में quality इतनी अच्छी नहीं आ रही है content अच्छा मिल जा रहा था मुझे ideas आ रहे थे पर quality इतनी अच्छी नहीं आ रहे थे और video quality और audio भी नहीं आ रहे थे तो मैंने सुच है यार camera यूज करते हैं तो suddenly मुझे एक दोस्ट मिला मेरा जिसके अपास camera था like मेरा junior ही था तंजिल नाम है उसका तो उसने देखा कि यार मेरा senior मुझे respect करता है यार हम अच्छी जमती हमारी तो मैंने उसको बोला कि यार ऐसा ऐसा scene है वह बोले हाठ ठीक है ले जाओ नो यार मेरा पड़ा ही हुआ है घर में पड़ा हुआ है camera कोई use नहीं करता है कभी कभी दोस्ता के ले जाते है वो कुछ ढंका काम करते नहीं ऐसे ही और आप तो आपको वीडियो बनाना है आपको उसमें करियर आगे बढ़ाना है तो आप ले जाओ आपको कुछ फायदा होगा तो मुझे भी अच्छा लगया तो मैं वो camera लेकिया है और उसके बाद मैंने ट्रावल किया मुंबई और एमदापाद गया इस दो जगे गया हमे और यह दो जगे तब गया जब मैंने ज्यॉप छोड़ दी थी जो मेरी फिर्स्ट जॉब लगी थी ना वो मैंने छोड़ दी थी और अगर मैंने ज्यॉब के कान शुनने हैं तो मैंने एक already podcast बना आया है उसका नाम था generation gap और ऐसा कुछ नाम ना लेकि रिसक है तो इसके उसमें उसमें मैंने बताया मेरी जॉब की दरनी तो जो मैंने first job छोड़ा उसके बाद उसके पास से कैमेरा लिया and then after I went to Mumbai and एमदावाज एमदावाज फोटोवक के लिए गया था एमदावाज पर बड़े अच्छे connection बने फोटोवक के लिए गया था वो अभी भी connected है मेरे साथ तो यह सीन हुआ और उसके बाद मुझे दूसरी जॉब मैंने क्यों ली वो सारी बाते मैंने उस फॉड़कास्ट पर की ह अगर आपको वो सुनना है तो वो पॉड़कास्ट चेक कर लो रिसक है तो इसके वाला उसमें आपको सारा समझाया दाएगा उसमें डिटेल में मैंने बात की तो second job join की और second job इसलिए join की ताकि मैं पैसे कमा सकूँ और camera ले सकूँ जितने भी gear equipment मुझे चाहिए थे इस travel vlogger बनने के लिए तो मैंने वो सारे पैसे खटा करने के लिए job join की वो जोब मेरी अभी अभी फिलाल चुटी बिकॉज अब कोरोना कोरोना ने पुरी जिन्दगी जंड कर दी सही में बता तो job चली गए and job मैं लेक जॉब में इतने पैसे कमा लिए थे कि मैं camera और laptop दोनों ले हो बट मैं camera मैंने lockdown के मैंने 15 मार्श को मैंने camera लिया 21 मार्श को lockdown हो मैं 15 मार्श को Mumbai जाक है मैंने camera लिया to camera आ गया और उसके बाद lockdown हो गया उतने मेरे इतने पैसे थे कि मैं laptop लेई जो अकुब मैंने लिया नहीं क्योंकि कि अगर मैं laptop लेता तो मेरे पास travel करने के पैसे नहीं रहता है और at least travel करने को छोड़ो मेरे पास petrol के भी पैसे नहीं रहता है नहीं उतने नहीं उतने तो है मेरे पास at least like मैं तीन मैने गुज़र लू इतने पैसे थे without travel सिफ खाना पिने का और रेंड का मैं निकाल दू इतने पैसे थे मेरे पास आपको amount बता हो तो मेरे पास करिबन 60,000 है और मुझे laptop और भी महेंगा लेना था तो मैंने सोचा कि और से होगर थे बट कोरोना के बाद जवाब ल है जिससे मैं कर सकता हूँ ट्रावल बट अब मैं यह सोच रहा हूँ कि ट्रावल करने के लिए मुझे 4000 लग जाएंगे अब मैंने मेरे पूरा जोट पूर कई से जाना में रट लगा रखी البू सीटी मुझे ब्लीव कलर मेरा थैबरिट य विशोट इंदो ब्ली ग méthंट से ऐकस्पडूर करनी और मुझे सीकरभ पास दिन रोएंओ Ihrer Is आडो फेके सम्नुल ने कुछा सब्सक्राइब करके बाए बनाना है लाग बनाना है और इतना इतना फैसों में में इतना होगो में इस तारीके से क्षै क्षोर्ट करें वहापे घर पर जाके कही पहाँ नहीं मिली तो वह एक स्टूरी रेकॉर्ड करने हैं डॉक्यूमेंटिंग पीपल लाइफ यह सारा मेरे दिमाग में अब वाद आके होगा कितना हो तो मुझे पता नहीं तो मुझे ए ड़र है की यार वाई नहीं बोल सकता मुझे पता है मैं जितनी बार यह बोलता हुए नहीं तो मेरे पस ऑंसर होता है बड़ मैं यह शुशता हुआ कि आपको बताउंगा तो आप क्या बिरे मारा सोचोंगे इसलिए मैं I don't know why बोल देता हूँ बढ़ ऐसा नहीं मुझे पता होता है अंसर अगर मेही क्वेस्चन है मेरे अंदर ही क्वेस्चन है तो आंसर भी मेरे अंदर से मिलेगा और मेरे पास अंसर है कि मैं क्यों नहीं करना चाहता है मैं इतने 4 या 5000 spend क्यों नहीं करना चाहता कि मैं यह सुच रहाँ कि अगर मेही ट्रावल कर आया तो वीडियोस तो बन जाएगे बट वो पैसे वसल होगे कि नहीं और अगर वो पैसे वसल भी नहीं हुआ तो अभी मेरा mental state ये पैसों के around बहुत भूम रहेगी पैसे कमाने है पैसे कमाने है हाला कि कहीं से pressure नहीं है बट मैंने अपने आप इतना pressure लिया है कि मुझे पैसे कमाने ही कहीं से तो अगर आपको नहीं पता तो मैं अभी मेरी फिलाल मुंबे में जौब लगी थी में वो छोड़के आ गया उसका रिजन आपको जानना हो तो फिर YouTube पे मैंने वीडियो डाला हुआ है लिंक आपको इस podcast के description में मिल जाएगी आप मेरी YouTube चैनल चेक कर सकते हो तो आपको वहाँ अंसर मिल जाएंगे इसी वज़ए से मैं आप like मैं वो नहीं करना चाहता कि मैं सोच रहा हूँ मेरा के साह पता अपको मैं अब यह बुक करने से पहला बहुत सोचूँगा कि एक बार पैसे चले गए पिर मैं दो मिनिट भी उसके बारे में सोचूँगा कि क्यू कर एक्षुली पैसे चले गए हैं तो तो आपको बता होग एंड अगर आप यह पहला पॉरकास अगर आप मेरा सून रहा हो तो I'm an environment engineer है तो हमारे लिए एक गेट आती है एंजिनेरर के लिए गेट आती है अगर आप गेट कुलिफार करें तो ऐसा कहा जाता ही कि आप परफेक्ट इंजिनियर बन गया ऐसा तो डिके तो ऐसो भी मिल जाते पर नाम हो जाता कि गेट कॉलिफार हो गई तो अच्छी जोब भी मिल जाती आइट एनाइट में आपको पढ़ने के लिए फ्यूचर के लिए और प्लैस्मेंट भी in जिसी L&T में काम मिल जाता है तो गेट होती है तो गेट अब भी हमारी एन्वार्मेंट के लिए एक गेट नहीं थै मैं टूटार हो इन्टेटिंग में पास आउट किया था तब एन्वार्मेंट की गेट नहीं थी तो हम सबने सीविल की रटी थी और तब में कॉलिफाय नहीं हुआ था तो अब आई है मुझे न्यूज मिले मेरे जुनियर्स ने दी कि अब आई है एन्वार्मेंट के गेट तो मैंने सोचा कि ऐसे भी हमें कई पर लिक अभी फिलाल तो जॉब नहीं मिल रही तो क्यों ना ग केट की फीज थी 1500 जैसे मुझे पता चला जुनियर्स न बोला मैंने तुरंट फैपसेट ओपन की और तुरंट भर दिया 1500 स्पैन करती है अब आपको एक इंसाइट स्टोरी बताओ तो I don't want to be a full-time 925 जॉब मुझे नहीं करना उस सरकल में नहीं फुसना उस रेटरेस में न तो मैंने वो 1500 क्यों ऐसे ही भर दिये जस्ट बिकॉस के वो एज्जूकेशनल स्टॉप था या फिर मुझे कुछ गैरंटी मिल रहे थी हलाकि मुझे गैरंटी तो मिल भी नहीं रही मैं कौलिफा करूंगा कि ने वो मुझे खुद भी बतानी मुझे इतना पता है कि मैं फीज देते हैं वक्त फार्म के फीज बरते हैं और मैंने दो मिनिट भी नहीं सोचा जितना मैं इस ट्रिप के लिए सोच रहा हूँ हाला कि मुझे गूमना है मैं दो साल से इस वेट कर रहा था एंड मुझे इस कॉंटेंट कीशन में आगे बढ़ना है मुझे मुझे पता ह होने में मेरा experience डॉक्यूमेंट करने में बट मैं बहुत ज़्यादा सोच रहा हूँ कि नहीं जाता ट्राविल नहीं हार चारपत से जर चले जाएंगे और अगर मैं यह जाके आया तो में भी मेरा यह जोतपूर की या जैसल मेर की ट्रिप मेरी सबसे अच्छी सीरीज बन ज है मुझे लोग स्पोंसर करने लगे मेरी यह मेरा यह content अच्छा लगे लोगों को उस पर 100 के व्यू जाज़ा है 200 व्यू जाज़ा है अच्छा काम कर जाए ऐसी possibility है पर मैं उसको explore नहीं करना जाता हूँ उस वहाँ पर मैं उस opportunity को grab नहीं करना जाता हाला कि मेरा पास अब time भी है पैसा भी है तब भी और मुझे वो पता नहीं है कि मैं get में qualify करूँगा भी और करूँगा भी या फिर ongc या फिर relance में apply भी करूँगा कि मुझे मैं उसके लिए confirm नहीं है बट मैं इसके लिए जादा confirm हूँ ट्रावल के लिए video creation के लिए youtube के लिए बट मैं सोच हुआत रहा हूँ तो इस तरीकी के question आते है आपको भी क्यूंकि रास्ते आपके सामने आपको दीख रहा है आपको पत्ते हैं आपको क्या करना है तब भी आप ज्यादा सोच कैसे confusion में bad जाते हो confusion में फच जाते हो जहापर आपको खुदी रास्ता नहीं पता ह अजीव है ना बहुत यह सारी बात आपको अजीव लग रही होगी तो आप सोच रहोंगे कि हम यह podcast सुनकर करे क्या यह तो अपनी problem से बया करे जा रहा है तो like यह podcast इसलिए मैंने documentation रखा है क्योंकि मेरे जैसे और भी कई लोग होगे और भी कई लड़के होगे जिनके मन मे ऐसे सवाल साते होंगे पर वो किसी और के साथ explain नहीं कर बाते है उनके पास कोई वो एक person नहीं होगा जिसके साथ वो share कर सके and मेरे पास भी नहीं है तो मैंने सुचा इस podcast पर share करते हैं जहापर मुझे कोई डर नहीं है कि क्या मेरे बार में सोचेगा क्या बोलेगा क्योंकि इस से शायद 2-4 लोग सुनेंगे और वो भी मुझे नहीं लगता कोई 17-18 मिनिट सुनेगा यहीं सारे questions थे मेरे अंदर और अगर आपका answer बता हो तो comment section में बता देना comment करना review कर देना and यह होता है like parents भी हमारे अगर हम parents को कहें कि यार मुझे यह course करना है उसके लिए dialogue रूपे चाहिए तब के parents बोल देंगे हाजा कर ले हम loan लेके करवा देंगे आपको आपको पढ़ना है नहीं हो जाए लेकिन अगर आप बोलो कि मुझे उस दो साल वो जो course के लिए आप दो साल वेस्ट करूंगे उस दो साल में course नहीं करना मुझे वह dialogue रूपे दे तो मैं अपना कुछ करू हूं लेक मैं पढ़ रहा हूं podcast सुन रहा हूं बट यह दो एक thought है न मुझे लगता है कि यह जिस तरह से हमारे parenting हुई न उस तरह से feedback जाता है यह बहार ने निकलता है वो बोल देना हम कि पूर जो सामें मिलता रहा है उस तरह से लेक मुझे ऐसा लग रहा है इसलिए उस पाच हजार इसलिए ट्रावल में नहीं करना जाता है क्योंकि मैं भी उस तरह के सही सुच रहा हूं जिस तरह से हमारे parents हो रहा है कि पढ़ ले तो कुछ अच्छा हो जाएगा हम पैसे दे देंगे पढ़ने के लिए इसलिए मैंने वह 15,000 गेट के application भर दी जा पर कोई future नहीं दिख रहा हूं मुझे अपना इस 5000 के लिए मैं जाने के लिए तैयार रही हूं तो शायद आप भी इस तरह के से सोचते होंगे अभी के situation में शायद आप अगले 6 महिने में आपका आप जिस तरह के से content consume करोंगे जो podcast सुनोगे जो articles पढ़ोंगे जिस तरह के से आपका content consumption है जिस तरह के से लोग आपके आसपास है आपको influence कर रहे हैं तो शायद आपका mentality change हो जाए लेक मेरा बहुत हुआ है तो मुझे पता है कि in next six months मेरे दिमाग में कुछ और चल रहा होगा मैं कुछ और तरह के से चीजों को और perspective से कुछ देखूंगा and किसी और तरीके से मेरे दिमाग सूचता होगा किसी और तरीके से मैं pursue करूंगा world को so यह होता है because इंसान आगे बढ़ना चाहिए किसी एक जगा पर फर्स गया तो नहीं मुझायगा न जिन्दगी unexpected होनी चाहिए so बहुत बाते हो गए that's it for this pod I hope कि आपको मुझाया हो like आपको भी मेरी तरह से like मेरी तरह ही आप सोस्ते हो मेरी तरह question आते हो मेरी तरह जिन्दगी जीर हो I hope कि आप मुझसे relate कर पा रहा है और relate कर पा रहे हो तो फिर share करना and review करना follow अगर नस 45 है so that's it for this video मिलेंगे next episode में कुछ नए topic के साथ that's it for this video catch you in the next time आते हुआ आते है